सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का यूपी की टॉप 20 न्यूज में। चलिए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश, देश, दुनिया की कुछ खास खबरें। दरअसल अगर आप यूपीआई पेमेंट करते हैं तो अब इसमें कई नियम में बदलाव हो गया है। अब आपको यूपीआई पेमेंट करने पर चार्ज देना होगा। वहीं पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने कुशीनगर को 2000 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दिए हैं। गोरखपुर वालों को भी बहुत कुछ खास मिल चुका है। और आपको बता दें, एक बार फिर से कोरोना पांव पसार रहा है। यूपी में लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं, दिल्ली में केसेस बढ़ रहे हैं। मनरेगा में तीन करोड़ श्रमिकों को सरकार का तोहफा मिला है। एक April से कई सारे लाभ आपको मिलने वाले हैं। वहीं पर एक April से क्या चीजें सस्ती हो रही हैं, क्या चीजें महंगी हो जाएंगी, सब कुछ इस वीडियो में है, तो आप अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बात कर लेते हैं पहले खबर की। तो दिल्ली में कोरोना विस्फोट हुआ है। 24 घंटे में 214 नए केस सामने आए हैं। 100 मरीजों में 12 सैंपल लगातार पॉजिटिव आ रहे हैं। आपको बता दें, दिल्ली में कोरोना की डराने वाली स्पीड देखने को मिल रही है। दिल्ली में बीते 24 घंटे में 214 नए मामले सामने आए हैं। चिंता की बात यह है कि पॉजिटिविटी रेट में भी उछाल हो रहा है। वहीं यूपी सरकार ने कैबिनेट में बड़ा फैसला किया है। 40 लाख छात्र छात्राओं को फ्री टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाएगा। अगर आप 10वीं 12वीं पास कर लिए हैं और इस बार 12वीं पास करने के बाद ग्रेजुएशन में एडमिशन करा रहे हैं तो आपको फ्री टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाएगा। आईटीआई वाले छात्रों को या फिर बी फार्मा करने वाले छात्रों को फ्री टैबलेट मिलेगा। वहीं पर जो बीए या बीकॉम कर रहे हैं उनको फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। तो कुशीनगर वालों के लिए भी बड़ा तोहफा है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कुशीनगर को 2000 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दी है। एक रुपए में डायलिसिस सेंटर की सौगात भी दी गई है। कुशीनगर से एक बड़ा अपडेट है जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को कुशीनगर में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया और इसके साथ ही सीएम ने करोड़ों की लागत से विभिन्न परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। तो लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। तीन जिलों को अलर्ट कर दिया गया है। हर जिले में कोविड अस्पताल बनेंगे और आपको बता दें एक्टिव होंगे अब कोविड अस्पताल। लखनऊ, नोएडा, गाजियाबाद में खास एहतियात बरतने की जरूरत है। कोविड पर गंभीर हो गए हैं योगी आदित्यनाथ। जी हाँ दोस्तों, सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि लखनऊ, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में कोविड नाइन्टीन के केसेस लगातार ज्यादा आ रहे हैं, इसलिए इन जिलों में खास सतर्कता की जरूरत है। सीएम योगी आदित्यनाथ सोमवार को टीम नाइन की बैठक में बोले थे ये बातें और एक बार फिर से कैबिनेट बैठक होगी जिसमें एक बार सरकार मास्क को अनिवार्य कर सकती है। कुशीनगर के साथ ही गोरखपुर वालों को भी परियोजनाओं की सौगात मिली है। 3,838 करोड़ रुपए की सौगात मिली है। खोराबार टाउनशिप का होगा शुभारंभ। गोरखपुर के खोराबार में मंगलवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने खोराबार टाउनशिप और मेडिसिटी का शुभारंभ किया है। इस अवसर पर उन्होंने गोरखपुर के लोगों को 3,838 करोड़ रुपए की सौगात दी है। सो दोस्तों, एक बार फिर से यूपी में पांव पसार रहा है कोरोना। एक्टिव केस की संख्या 300 के पार पहुंच गई है। राजधानी लखनऊ में लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य विभाग के ताजा आंकड़ों के मुताबिक राज्य में सक्रिय कोविड मामलों की संख्या 300 के पार पहुंच गई है। संक्रामक रोगों के विभाग के निदेशक ए के सिंह ने बताया कि 304 कोविड मामलों में से 10 मरीज अस्पताल में भर्ती है। इन मरीजों को किसी अन्य बीमारी के लिए भर्ती कराया गया था, लेकिन प्रोटोकॉल परीक्षण के दौरान पता चला कि ये कोविड से पॉजिटिव है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय डॉक्टरों के संघ के महासचिव अभिषेक शुक्ला ने कहा कि ज्यादातर मामले गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद और लखीमपुर खीरी, इसके साथ ही लखनऊ से आ रहे हैं।
तो अगर आप यूपीआई पेमेंट वगैरह करते हैं तो थोड़ा अलर्ट हो जाइए, क्योंकि यूपीआई पेमेंट में अब आपको बड़ा झटका लगेगा। इस तरह से ट्रांजैक्शन पर एक अप्रैल से देना होगा पीपीआई का शुल्क। आपको बता दें, एनपीसीआई ने यूपीआई पेमेंट का इस्तेमाल करने वालों को तगड़ा झटका दिया है। अब इस तरह की पेमेंट पर यूजर को इंटरचेंज फीस के तौर पर शुल्क देना होगा। दरअसल कितनी देनी होगी इंटरचेंज फीस आप इसमें देख सकते हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की छपी रिपोर्ट के मुताबिक एनपीसीआई के सर्कुलर में दो हजार रुपए से अधिक के ट्रांजैक्शन पर आपको इंटरचेंज फीस वसूला जाएगा। यानी अगर आप यूपीआई से दो हजार से ज्यादा का या दो हजार रुपए तक अगर आप पैसा ट्रांसफर करते हैं तो आपको बता दें लगभग वन पॉइंट वन फीसदी का आपको इंटरचेंज फीस देनी होगी। तो इसके साथ ही मनरेगा में तीन करोड़ श्रमिकों को एक अप्रैल से दो सौ तीस रुपए प्रतिदिन मजदूरी मिलेगी। मजदूरी बढ़ने से प्रदेश में करीब एक करोड़ सत्ताईस लाख से अधिक जॉब कार्ड धारक परिवारों को तीन करोड़ दो लाख श्रमिकों को फायदा होगा। एक महीने तक लगातार काम करने पर श्रमिकों को पहले की तुलना में पाँच सौ दस रुपए मजदूरी अधिक मिलेगी। प्रदेश में मनरेगा के तहत कार्य करने वाले श्रमिकों को एक अप्रैल से दो सौ तीस रुपए प्रतिदिन मजदूरी मिलेगी। अब तक उन्हें दो सौ तेरह रुपए मजदूरी दी जाती थी, जिसे सत्रह रुपए बढ़ा दिया गया है। तो वेदर अपडेट जान लीजिए, क्योंकि यूपी में एक बार फिर से दस्तक देगी बारिश। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। किसानों की एक बार फिर से टेंशन बढ़ गई है। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में बारिश और ओलों की मार से किसान अभी संभले ही नहीं है कि मौसम विभाग की ओर से एक और चेतावनी सामने आ गई है। विभाग का अनुमान है कि प्रदेश में बेमौसम बारिश का ये सिलसिला अभी जारी रहेगा। इसे देखते हुए वेस्ट यूपी और पूर्वी यूपी में येलो अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के कई इलाकों में बुधवार को बादल छाए रहेंगे, वहीं पर कई इलाकों में ये बादल बारिश में भी बदलेंगे। 17 मार्च से 22 मार्च तक अलर्ट किया गया था, लेकिन अब 30 मार्च, 31 मार्च, 1 अप्रैल और 2 अप्रैल को भी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वही गोल्ड सिल्वर के बारे में भी जान लीजिए, क्योंकि सोना चांदी एक बार फिर से महंगा हुआ है। कानपुर और गोरखपुर में चांदी का रेट आप जान लीजिएगा। दरअसल दोस्तों आपको बता दें, कानपुर में सोना चांदी दोनों के दामों में कमी देखने को मिली है। सोमवार को सोना अट्ठावन हजार पाँच सौ था प्रति दस ग्राम, लेकिन अब सत्तावन हजार आठ सौ पचास रुपए है। वहीं पर चांदी जो है वो उनहत्तर हजार के पास थी, लेकिन अब अड़सठ हजार छह सौ है। आगरा में सोने का दाम जो है काफी कम हुआ है, लेकिन चांदी का रेट बढ़ गया है। सोमवार को जो सोने का रेट था वो अट्ठावन हजार एक सौ था, लेकिन अब अट्ठावन हजार रुपए है। वहीं पर चांदी उनहत्तर हजार के करीब थी, लेकिन अब उनहत्तर हजार छह सौ है। गोरखपुर में सोने के दाम में गिरावट आई है। सोमवार को सोना साठ हजार सात सौ था, लेकिन अब साठ हजार पाँच सौ बहत्तर है। चांदी उनहत्तर हजार पाँच सौ थी और अभी भी चांदी उनहत्तर हजार पाँच सौ है। तो पहली अप्रैल से किसानों को फ्री बिजली मिलेगी, सौ फीसदी माफ हो जाएगा नलकूप का बिल। जी दोस्तों, एक अप्रैल से प्रदेश के निजी नलकूप उपभोक्ता किसानों को बिजली बिल में सौ फीसदी छूट का लाभ मिलने लगेगा। अभी तक यह छूट पचास फीसदी थी, लेकिन भाजपा के लोक कल्याण संकल्प पत्र में शामिल निजी नलकूप वाले किसानों को मुफ्त बिजली देने का संकल्प इसके साथ पूरा हो जाएगा। यूपी सरकार द्वारा इस आशय का शासन आदेश जारी करने के साथ ही पावर कॉर्पोरेशन किसानों को यह सुविधा देने लगेगा। बताया जा रहा है कि शासन आदेश एक दो दिन में जारी होने की बातें कही गई हैं। यानी किसानों को मुफ्त बिजली के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे सरकार के, यानी कि कुल चौदह लाख किसानों के उपभोक्ताओं को इसका लाभ मिलेगा। कुल हंड्रेड परसेंट फ्री बिजली यूपी वालों को, किसान धारकों को मिलेगी।
तो एक अप्रैल से कई चीजें जो हैं वो महँगी हो जाएँगी, ऐसी कुछ चीजें हैं जो सस्ती हो जाएँगी। दरअसल एक फरवरी को वित्त मंत्री के द्वारा बजट पेश हुआ था, जिसपे कुछ प्रोडक्ट पर टैक्स लगाया गया था और कुछ में तो कम कर दिया गया था। ऐसे में कई चीजें हैं जो महँगी या सस्ती हो जाएँगी। दरअसल दोस्तों सिगरेट, गोल्ड, टीवी, खिलौने, ये सब कुछ महँगे होने वाले हैं। पूरी लिस्ट भी आपको दिखाएँगे, वीडियो में आप अंत तक बने रहिए। और गैस सिलेंडर का भाव ऊपर जाएगा या नीचे, यानी कम होगा या ज्यादा, इसके बारे में भी जान लेते हैं। एक April दो को कुछ प्रोडक्ट की कीमतों में इजाफा हो जाएगा। दरअसल एक फरवरी को वित्त मंत्री ने कुछ प्रोडक्ट पर टैक्स लगाया था, जो अब एक अप्रैल को लागू होगा। केंद्र सरकार ने कुछ प्रोडक्ट पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई है। इस लिस्ट में private aircraft, helicopter, high end electronics, plastic के सामान, ज्वेलरी, हाई ग्लास पेपर और विटामिन जैसे कुछ ऐसी चीजें शामिल हैं जिनकी कीमत अगले महीने से बढ़ जाएगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने केंद्रीय बजट 2023 को पेश करते समय कुछ प्रोडक्ट पर टैक्स भी कम किया था। एक अप्रैल से कैमरे का लेंस हुआ या स्मार्टफोन जैसे आइटम हुए, ये सस्ते हो जाएँगे। इलेक्ट्रॉनिक किचन चिमनी और सोने और प्लेटिनम जैसी वस्तुओं की कीमत में बढ़ोतरी हो जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो कुछ ऐसे सामान हैं जो महँगे हो रहे हैं, तो कुछ ऐसे सामान हैं जो सस्ते हो जाएँगे। केंद्र सरकार ने बजट में कपड़ों को, फ्रोजन मसल्स को, फ्रोजन स्क्विड को, हींग को, इन सभी चीजों पर कस्टम ड्यूटी को कम करने का निर्णय लिया था। इसके अलावा केंद्र ने एसिटिक एसिड, कटे पॉलिश किए गए हीरे, इन सभी चीजों पर आयात कर कम कर दिया है। इसके साथ ही सेलफोन हुआ या फिर कैमरे का लेंस हुआ, उस पर भी आयात का कर जो है वो कम कर दिया गया है। इसके अलावा केंद्र के हाल ही में बजट कई उत्पादों पर आयात शुल्क बढ़ा दिया गया है। तो महँगी होने वाली चीजों की लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक चिमनी, ज्वेलरी, आयात होने वाले सामान, सिगरेट, सोना, प्लेटिनम, चांदी के बर्तन, ये सभी चीजें महँगी हो जाएँगी। वहीं पर सस्ता क्या होगा, ये प्रोडक्ट सस्ते हो सकते हैं जैसे खिलौना, साइकिल, टीवी, मोबाइल, बिजली के वाहन, एलईडी टीवी, कैमरे का लेंस। ऐसी चीजें हैं जो सस्ती होंगी, कुछ चीजें हैं जो महँगी होंगी। वहीं पर गैस सिलेंडर के भाव की बात कर ले तो एलपीजी गैस सिलेंडर कॉमर्शियल वाला एक बार फिर से महँगा हो सकता है। आपको बता दें मार्च महीने में साढ़े तीन सौ रुपए गैस सिलेंडर महँगा हुआ है। वहीं पर घरेलू गैस सिलेंडर में इस बार कोई बदलाव ना होने की आशंका है, क्योंकि आठ महीने के बाद सरकार ने मार्च महीने में गैस सिलेंडर जो घरेलू वाला है उस पर पचास रुपए की बढ़ोतरी की थी। लेकिन एक्सपर्ट का मानना अब यह है कि आने वाले समय इस अप्रैल महीने में घरेलू गैस सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं होगा। लेकिन देखना यह होगा कि क्या सच में बदलाव होता है या नहीं। वही कॉमर्शियल गैस सिलेंडर एक बार फिर से सौ रुपए से डेढ़ सौ रुपए तक महँगा हो सकता है। वही सरकार की तरफ से एक बड़ी जानकारी सामने आई है। फ्री राशन लेने वाले लाभार्थियों को बड़ा अपडेट मिल गया है। एक अप्रैल से होने वाला है कई बड़ा बदलाव। आपको बता दें दोस्तों, उत्तराखंड सरकार फ्री राशन को लेकर लाभार्थियों को बड़ी खबर दी है। एक अप्रैल से राशन में मिलने वाले सामान में बदलाव होने वाला है। ये बदलाव यूपी सरकार भी कर सकती है। हालाँकि यूपी सरकार की तरफ से अभी तक कोई निर्देश जारी नहीं हुआ, लेकिन ऐसे में राशन की दुकानों पर अभी से तैयारियां की जा रही हैं। अब फ्री राशन के साथ राशन उपभोक्ताओं को और कई सारे फायदे मिलेंगे। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सरकार की ओर से तैयारी पूरी करने का निर्देश दे दिया है। एक अप्रैल से राज्य के तेईस लाख राशन कार्ड धारकों को सामान्य चावल की जगह पर पौष्टिक चावल मिलेगा। वहीं पर चीनी देने का भी ऐलान किया गया है। आपको पता ही होगा कि यूपी सरकार पहले से ही फोर्टिफाइड चावल दे रही है और इसके बाद अब फोर्टिफाइड गेहूँ भी मिलेगा। वहीं अप्रैल महीने से आपको एटीएम मशीन से राशन दिया जाएगा। हालाँकि ये कुछ जिलों में शुरुआत होगी और पांच अप्रैल से बीस अप्रैल तक उत्तर प्रदेश में राशन वितरण शुरू हो जाएगा।
अगर आप यूपी के हैं, किसी भी जिले में आते हैं तो सबसे पहले ये कमेंट कर दीजिए कि आप किस जिले से हैं, क्योंकि आपको बता दें लखनऊ में एटीएम मशीन से राशन देना शुरू किया गया है, इसका शुभारंभ हो गया है। अब राशन की कटौती लखनऊ में नहीं हो पाएगी। अगर आपका पैन कार्ड आधार से लिंक नहीं है तो अब आपको थोड़ी और राहत दी जा रही है। इसकी लास्ट डेट 31 मार्च 2023 थी, लेकिन अब इसको एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। अब अपने पैन को आधार से आप लिंक 30 जून तक कर पाएंगे। पैन को आधार के लिंक करने की डेट को एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। दरअसल दोस्तों, इससे पहले एक खबर सामने आई थी कि अगर आप 31 मार्च तक पैन को आधार से लिंक नहीं करेंगे तो आपका पैन कार्ड निरस्त हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। फिलहाल पैन को आधार से लिंक करने की डेडलाइन 31 मार्च से बढ़ाकर 30 जून कर दी गई है। अगर आप इस जरूरी काम को 30 जून से पहले नहीं करते हैं, ऐसे में आपका पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा। यानी 31 मार्च को जहां पर निष्क्रिय होने वाला था, वहां पर सरकार ने आपको 30 जून का समय दिया है। इस स्थिति में आप पैन को आधार से जोड़ने का आप काम कर लीजिए। पैन कार्ड इनऑपरेटिव होने के बाद इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने में, बड़ी ट्रांजैक्शन करने में लोगों की कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा आप स्टॉक मार्केट में भी निवेश नहीं कर पाएंगे। ऐसे में आपके पास 30 जून तक का समय है, आपको जल्द से जल्द इस काम को कर लेना है। यानी कि 31 मार्च जहां पर सरकार ने डेट दी थी लास्ट, जिसमें पैन को आधार से लिंक करना था, अब उसकी डेट 30 जून कर दी गई है। वहीं आरबीआई की तरफ से एक और अपडेट सामने आ गया है, जिसमें 3 April से आरबीआई करेगा एमपीसी की बैठक, रेपो रेट में होगा इजाफा, फिर बढ़ जाएगी आपकी ईएमआई। यानी 3 April को एक बार फिर से बैठक होगी, जिसमें एक बार फिर से रेपो रेट बढ़ सकता है। अगर ऐसा हुआ तो ईएमआई बढ़ जाएगी, वहीं पर एफडी रेट भी बढ़ सकता है। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। ऐसी जानकारी अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।